जब जैस्मिन बड़ी हुई तो अपने बॉयफ्रेंड के साथ बहुत लड़ती थी। उससे बार बार पूछती थी कि क्या वो उससे सच्चा प्यार करता है, क्या वो सच में इतनी ब्यूटीफुल है। अगर उसका पार्टनर उसका कोई एक कॉल भी मिस कर देता था तो उनके बीच काफी आर्ग्यूमेंट्स होते थे। अगर उसके मैसेजेस का 10 मिनट तक कोई रिप्लाई नहीं आता था तो बस वो श्योर हो जाती थी कि उसका बॉयफ्रेंड डबल टाइमिंग कर रहा है। उसके पेरेंट्स मानते थे spare the rod spoil the child, यानी बच्चों की सही परवरिश उनको डराकर, धमकाकर, डांटकर और जरूरत पड़े तो उन पर हाथ उठाकर की जाएगी। क्या आपके अपने हस्बैंड, वाइफ, पार्टनर के साथ अक्सर झगड़े होते हैं? क्या आप अपने पार्टनर को लेकर इनसिक्योर फील करते हैं और ट्रस्ट इश्यूज रहते हैं? या आपको अपने हर डिसीजन पर अपने फ्रेंड्स और फैमिली के वैलिडेशन और अप्रूवल्स चाहिए होते हैं? या फिर आप एक पेरेंट हैं जो अक्सर सोचकर वरीड रहते हैं कि आप अपने बच्चों की परवरिश कैसे करेंगे? तो आज Bloom and Evolve पर यह video आपकी जिंदगी बदल सकता है, इसलिए इसको बिना स्किप करे पूरा देखिए और समझिए, क्योंकि ना सिर्फ मैं इन सभी सवालों का जवाब दूंगा बल्कि आपको साइंटिफिक टिप्स भी दूंगा कि कैसे अपने relationships को बेहतर बनाएं। मैं Hasan आपके अपने personal development and growth channel Bloom and Evolve पर आपका welcome करता हूं। johnbowlby यूके के एक साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने 1950s में एक रिसर्च की थी जिसको attachment theory का नाम दिया। Attachment theory ये स्टडी करती है कि बचपन में आपके पेरेंट्स ने आपके साथ कैसा बिहेव किया और उसकी वजह से आपका बेसिक नेचर सिक्योर या इनसिक्योर बना। ये थ्योरी कहती है कि जब आप 6 वीक्स ओल्ड यानी 6 हफ्ते के होते हैं तब आप अपने पेरेंट्स को पहचानना शुरू कर देते हैं। जब तक आप 2 साल के होते हैं तब तक आप अपने पेरेंट्स से गहरी बॉन्डिंग बना चुके होते हैं। और जब बच्चे 2 साल से बड़े हो जाते हैं तो अपने एनवायरनमेंट में अडैप्ट होना स्टार्ट कर देते हैं और पेरेंट्स के प्यार, गुस्से, नेग्लिजेंस को समझने लगते हैं। तो इस थ्योरी के हिसाब से या तो आप सिक्योर या इनसिक्योर attachment बना पाते हैं। अब इस कंसेप्ट को समझने के लिए सबसे पहले मिलिए राहुल से। राहुल का बचपन बहुत खुशियों से भरा रहा। उसके पेरेंट्स उसको बहुत प्यार करते थे और बहुत टाइम भी देते थे। ऑफिस में चाहे कितनी भी टेंशन रही हो, राहुल के पेरेंट्स कभी वो टेंशन बच्चों पर नहीं उतारते थे। पेरेंट्स का बिहेवियर काफी प्रिडिक्टेबल था। राहुल को एग्जैक्टली पता होता था कि किस बात पर उसको उसके पेरेंट्स अप्रिशिएट करेंगे और किस बात पर उसको डांट पड़ेगी। तो राहुल जब भी दुखी होता था तो अपने पेरेंट्स से खुलकर बात करता था। पेरेंट्स उसको हमेशा सपोर्ट भी करते थे। तो ऐसे हेल्दी एनवायरनमेंट में राहुल एक सिक्योर माइंडसेट बना पाया। उसने लोगों को बचपन से ही ट्रस्ट करना शुरू कर दिया। जब वो relationship में एंटर हुआ तब उसने अपने पार्टनर पर भी पूरा फेथ किया। इससे उसकी एक हेल्दी बॉन्डिंग हो पाई। इसको कहते हैं secure attachment style. अब हम बात करते हैं इनसिक्योर attachment styles की, जो 3 टाइप के होते हैं। पहला, एंशियस प्री ऑक्यूपाइड attachment.
दूसरा अवॉइडेंट डिसमिसिव attachment, तीसरा fearful avoidant attachment. आइए इन तीनों को एक एक करके समझते हैं। तो एंग्शियस प्री ऑक्यूपाइड attachment क्या होता है, इसको समझने के लिए चलिए चलते हैं जैस्मिन के बचपन में। जैस्मिन के पेरेंट्स की आपस में कुछ खास नहीं बनती थी। कभी उसके पेरेंट्स जैस्मिन की छोटी-छोटी बातों को लेकर बहुत सेंसिटिव हो जाते थे और कभी जैस्मिन को बिल्कुल ही इग्नोर कर देते थे। कभी किसी काम को करने पर वो जैस्मिन को चॉकलेट देते थे और कभी उसी काम को दोबारा करने पर वो उस पर गुस्सा होते थे और कभी-कभी हाथ भी उठा देते थे। जैस्मिन को समझ में ही नहीं आता था कि वो अपने पेरेंट्स का बिहेवियर और मूड कैसे प्रिडिक्ट करे, और वो अक्सर कंफ्यूज रहती थी। यही कंफ्यूजन आगे जाकर एंजाइटी बना। ऐसे में बचपन से ही उसको लगने लगा कि शायद उसमें ही कोई कमी है। वो इनसिक्योर रहने लगी, छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा करने लगी। उसको हर बात पर रीअश्योरेंसेस चाहिए होते थे। उसको लगने लगा कि सब उसको एक दिन अबैंडन कर देंगे और छोड़ के चले जाएंगे। जब जैस्मिन बड़ी हुई तो अपने बॉयफ्रेंड के साथ बहुत लड़ती थी। उससे बार-बार पूछती थी कि क्या वो उससे सच्चा प्यार करता है, क्या वो सच में इतनी ब्यूटीफुल है। अगर उसका पार्टनर उसका कोई एक कॉल भी मिस कर देता था तो उनके बीच काफी आर्ग्यूमेंट्स होते थे। जैस्मिन को शक होने लगता था कि शायद उसका पार्टनर उसे धोखा दे रहा है। अगर उसके मैसेजेस का 10 मिनट तक कोई रिप्लाई नहीं आता था तो बस वो श्योर हो जाती थी कि उसका बॉयफ्रेंड डबल टाइमिंग कर रहा है। एक बार उसका पार्टनर हॉस्पिटल गया था अपने कोई रिलेटिव से मिलने। वो एक घंटे तक अपना फोन चेक नहीं कर पाया और जब उसने अपना फोन चेक किया तो देखा 110 मिस कॉल और 150 मैसेजेस। उसी रात उनका फिर से एक बहुत बड़ा आर्ग्यूमेंट हुआ और फाइनली ब्रेकअप हो गया। ऐसे नेचर के लोगों को एंजाइटी रहती है, इसीलिए उनको एंग्शियस कहते हैं और उनका ध्यान पूरे समय पूरे वक्त अपने पार्टनर पे रहता है, जिस वजह से वो प्री ऑक्यूपाइड रहते हैं। तो इसीलिए इनको anxious pre occupied attachment style कहते हैं। अब दूसरी तरह का इनसिक्योर attachment है अवॉइडिंग डिसमिसिव attachment. इसको समझने के लिए मिलिए विक्रम से। विक्रम के पेरेंट्स उसको ज्यादा टाइम नहीं देते थे। दोनों ही पेरेंट्स अपनी अपनी लाइफ में बिजी रहते थे और विक्रम की बेसिक नीड्स के लिए उन्होंने एक केयर टेकर अपॉइंट की हुई थी। जब भी विक्रम अपने पेरेंट्स की अटेंशन एक्सपेक्ट करता था तो उसको बहुत ही ठंडा, बहुत कोल्ड रिस्पॉन्स मिलता था। उसकी छोटी-छोटी जरूरतों को उसके पेरेंट्स इग्नोर और डिसमिस ही कर देते थे। ऐसे एनवायरनमेंट में विक्रम को लगा कि उसकी बात सुनने वाला शायद घर में कोई है ही नहीं। वो अकेला रहने लगा और अपने पेरेंट्स से उसकी इमोशनल बॉन्डिंग बहुत कम हो गई। उसके दिल में एक रिजेक्शन की फीलिंग आ गई और अपनी फीलिंग्स वो किसी से शेयर नहीं करता था। जब विक्रम बड़ा हुआ तो उसे किसी भी relationship में एंटर होने से डर लगने लगा। उसे लगता था कि वो बहुत जल्द रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर उसकी पार्टनर थोड़ी सी भी उसकी कोई गलती बताती थी तो वो इमोशनली उससे कट ऑफ कर जाता था।
उसके कॉल्स अवॉइड करता था, उसे ब्लॉक कर देता था, एक ऐसी ऊंची दीवार बना देता था कि उसके बाद उन दोनों का कभी भी आमना सामना ही ना हो। ऐसे नेचर के लोग ज्यादा इमोशनल होना अवॉइड करते हैं, इसीलिए अवॉइडेंट होते हैं और रिजेक्शन फेस करने से डरते हैं, इसीलिए उस सिचुएशन को वो डिसमिस कर देते हैं, बैरियर्स बना लेते हैं। तो ये होता है अवॉइडेंट डिसमिसिव attachment स्टाइल। अब तीसरा इनसिक्योर attachment स्टाइल है fearful avoidant attachment style. इसको समझने के लिए मिलते हैं जॉन से। जॉन का एक डिस्टर्ब्ड childhood रहा। उसके पेरेंट्स मानते थे spare the rod spoil the child, यानी बच्चों की सही परवरिश उनको डराकर, धमकाकर, डांटकर और जरूरत पड़े तो उन पर हाथ उठाकर की जाएगी। उसके पेरेंट्स में ना ही ज्यादा पेशेंस था और ना ही जॉन से कोई खास इमोशनल कनेक्ट। जॉन का सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत लो हो गया। वो गुस्से में रहता था पर फिर भी डरा रहता था। उसको पता ही नहीं होता था कि किस बात पर उसके पेरेंट्स उसको पनिश कर देंगे। ऐसे सैड और डिप्रेसिंग एनवायरनमेंट में जब जॉन बड़ा हुआ तो डर, इनसिक्योरिटी और सेल्फ डाउट में रहने लगा। वो अपने पार्टनर के साथ कोई इमोशनल बॉन्ड ही नहीं बना पाता था। वो इमोशंस को अच्छे से समझ ही नहीं पाता था। उसके फ्रेंड्स भी उसके अनप्रिडिक्टेबल बिहेवियर से खुश नहीं होते थे। उसके अंदर अवॉइडेंट और एंशियस दोनों की टेंडेंसीज आ गई थी। तो ये fearful avoidant attachment स्टाइल होता है। अब एक इनसिक्योर attachment स्टाइल आपके प्रोफेशनल जिंदगी को कितने लेवल्स पर मुश्किल बनाता है, ये जानना जरूरी है। अगर आपका anxious pre occupied attachment style है तो एक्सेसिव एंजाइटी आपको घेर लेती है। अकेलेपन का डर आपको सताने लगता है। आपको हर वक्त अपने पार्टनर से रीअश्योरेंसेस चाहिए होते हैं। आप जेलसी और इनसिक्योरिटी का भी शिकार हो जाते हैं। तो ऐसे नेचर के साथ अपने प्रोफेशन में आपका फोकस नहीं बन पाता है। आपकी प्रोडक्टिविटी हमेशा कॉम्प्रोमाइज रहती है। आप अपने बॉस और कोलीग से वैलिडेशन और फीडबैक ही मांगते रहते हैं। जरा सा वर्क रिलेटेड स्ट्रेस आपकी एंजाइटी को मल्टीप्लाई कर देता है। आपके फ्रेंड्स, फैमिली, कजन्स सब इस स्ट्रेसफुल एटीट्यूड से परेशान रहते हैं और आप एंजाइटी को मैनेज करने में फेल हो जाते हैं। अगर आपका डिसमिसिव avoidant attachment स्टाइल है तो आपके इमोशनलेस कनेक्शन से लोग आपके करीब ही नहीं आते। आप खुद की फीलिंग्स एक्सप्रेस ही नहीं कर पाते और इमोशनली सफोकेटेड फील करते हैं। आप इमोशंस और रिश्तों को डिसमिस कर देते हैं और अपने चारों ओर एक दीवार खड़ी कर लेते हैं। तो ऐसा नेचर होने पर आप अपने ऑफिस में अपनी टीम के साथ नहीं चलते हैं और अकेले चलना चाहते हैं। आपके कोलीग्स आपको आइसोलेट कर देते हैं और नेटवर्किंग और वैल्यूएबल कनेक्शन से आप बाहर हो जाते हैं। आप किसी से सपोर्ट भी नहीं मांगते हैं, जिस वजह से आपके चैलेंजेस और मुश्किल हो जाते हैं। आपके फ्रेंड्स, फैमिली, कजन्स कोई भी आपसे ज्यादा इमोशनल बॉन्ड नहीं रखता और आपकी हेल्प नहीं कर पाता।
अगर आप fearful avoidant attachment style हैं तो आप relationships में लोगों के करीब भी जाना चाहते हैं, पर फिर भी आपको रिजेक्ट होने का डर लगा रहता है। आप किसी पर भी पूरी तरह ट्रस्ट नहीं कर पाते। आपका बिहेवियर इतना फ्लक्चुएट होता है कि आप खुद कैसे किस सिचुएशन में रिएक्ट करेंगे ये आपको खुद नहीं पता होता। तो ऐसा नेचर होने पर आप अपने प्रोफेशन में हमेशा डबल माइंडेड रहते हैं। कोई भी डिसीजन लेने में आपको बहुत दिक्कत होती है। आपके अनस्टेबल नेचर की वजह से आपके कोलीग्स और सुपीरियर आप पर ट्रस्ट नहीं कर पाते। आपके अंदर चलने वाले कॉन्फ्लिक्ट्स आपको किसी भी काम में अच्छा परफॉर्म करने से रोकते हैं। आपके फ्रेंड्स, फैमिली, कजन्स आपके अनस्टेबल नेचर और अनप्रिडिक्टेबल बिहेवियर से परेशान रहते हैं और आपसे दूरी बनाए रखते हैं। अब आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि आपके पेरेंट्स ने आपको childhood में कैसा ट्रीट किया, वो आपके कंट्रोल में कभी नहीं था। आप छोटे थे, सिचुएशन आपके कंट्रोल में थी ही नहीं। बट अपनी परवरिश की वजह से अगर आप इनसिक्योर हो चुके हैं और इमोशनल डिस्टर्बेंसेस से जूझ रहे हैं तो मेरे पास आपके लिए एक अच्छी खबर है, क्योंकि आप Bloom & Evolve के सब्सक्राइबर हैं। आप लाइफ में कितने भी इनसिक्योर सही, थोड़ी मेहनत से आप सिक्योर attachment हासिल कर सकते हैं, अपने इमोशंस को परफेक्टली बैलेंस कर सकते हैं। जिंदगी में थोड़ी सी बहादुरी दिखाइए और आपकी एंजाइटी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। सबसे पहले आप खुद को पहचानिए कि आपका attachment स्टाइल क्या है। अपने बचपन को याद करिए और ये याद करिए किस तरह से आपके पेरेंट्स आपको ट्रीट करते थे। अगर आपको अपने पेरेंट्स से शिकायतें हैं तो उनको माफ कर दिए और आगे बढ़ जाइए। उन्होंने आपको ये जिंदगी दी, यही उनका सबसे बड़ा तोहफा है। आप अपने ट्रिगर्स को पहचानिए जो आपकी स्ट्रेस बढ़ाते हैं। वो कौन सा डर या इनसिक्योरिटी है। कोई भी नेगेटिव थॉट आए तो खुद से पूछिए कि नेगेटिव होने की क्या वजह है। खुद से बात करिए, अपने थॉट्स को एक डायरी में लिखिए और उनके रीजंस जानिए। कभी भी नेगेटिव थॉट्स को अनएड्रेस्ड मत जाने दिए। खुद को अप्रिशिएट करिए और हर काम के लायक समझिए। अपनी कमजोरियों को ढूंढिए और उनको एक्सेप्ट करिए, उनसे दूर मत भागिए। हर इंसान की कमजोरियां होती हैं, तो उन कमजोरियों से शर्मिंदा होने के बजाय उनको एड्रेस करिए। अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को इंप्रूव करिए। खुद के इमोशंस एक्सप्रेस करने की कोशिश करिए, एटलीस्ट अपने कुछ क्लोज फ्रेंड्स या रिलेटिव से। प्रोफेशनल एडवाइस भी लेने से मत डरिए। आज के ज़माने में therapy लेना बहुत कॉमन है। डॉक्टर्स और कंसल्टेंट्स attachment फोकस therapy देते हैं, जैसे E F T and A B F T, जिसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। ध्यान लगाइए और मेडिटेट करिए। इससे आपके थॉट पैटर्न्स रिलैक्स होते हैं और एंजाइटी दूर होती है। अपना पेशेंस बनाकर रखिए। आपका attachment स्टाइल आपके बचपन से ही एक ब्लूप्रिंट की तरह आपके अंदर रहा है। इसको ओवरनाइट चेंज करना पॉसिबल नहीं है। So patience is the key. आपको जरूरत है तो एक प्लान की, जिसको बनाने में आई होप आज का हमारा ये डिस्कशन आपकी बहुत हेल्प करेगा। पेरेंट्स के लिए भी एडवाइस है कि वो अपने बच्चों से इमोशनल बॉन्ड बनाएं। बच्चों की इमोशनल जरूरतों के लिए हमेशा अवेलेबल रहें। बच्चों के इमोशंस को वैलिडेट करें।
आप बच्चों की तरफ अपने रिस्पॉन्स को लेकर कंसिस्टेंट रहिए, अपने रिएक्शंस को प्रिडिक्टेबल बनाइए, बच्चों के लिए एक डेली रूटीन बनाइए और थोड़ा सा टाइम उनको इंडिपेंडेंट भी रखिए। इससे उनके अंदर सेफ्टी और सिक्योरिटी की फीलिंग्स आती हैं। बच्चों के साथ ज्यादा टाइम स्पेंड करिए, उनसे अपने बारे में कम्युनिकेट करिए, उनके साथ खेलिए, उनकी प्रॉब्लम्स को भी समझिए। उनको हमेशा ये एहसास दिलाइए कि लाइफ में कभी भी कितनी भी टफ सिचुएशन आ जाए, आप हमेशा उनके सपोर्ट में खड़े हैं। और हाँ, हो सके तो ये video अपने पार्टनर को भी दिखाइए और उनको सिक्योरली अटैच्ड बनाइए। अब आपका और आपके पार्टनर का attachment स्टाइल क्या है, ये जानने के लिए बहुत केयरफुली हमने एक टेस्ट क्यूरेट किया है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर क्लिक करिए, वो टेस्ट लीजिए और अपना attachment स्टाइल जानिए। अभी से ही एक सिक्योर इंसान बनने का अपना सफर स्टार्ट करिए। अगर आपको इवॉल्व करने की जर्नी में हमारा ये एफर्ट हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और अपने अंदर छिपे इनसिक्योरिटी के इस बहरूपिये या इंपोस्टर को निकालिए। वैसे हमारा अगला video बिल्कुल इसी टॉपिक इंपोस्टर सिंड्रोम पे आ रहा है, तो उसको बिल्कुल भी मिस मत करिए और चैनल के बेल नोटिफिकेशन को ऑन रखिए। तो बहुत ही जल्द मिलते हैं नेक्स्ट video के साथ। Till then, bloom and evolve.